भारतिय जन्संग से लेकर भारतिय जन्ता पार्टी हमेशा इस विचार को और सामाजिक न्याय की लड़ाई सत्ता में रहे तो भी और सत्ता में न रहे तो भी हमेशा इस सामाजिक न्याय की लड़ाई को हम सब लोगों ने लड़ा है हम जानते हैं कि आज संकल पत्र की को लोकारपन होगा लॉंचिंग होगी लेकिन हम सब को यह भी ध्यान में रखना चाहिए कि भारतिय जंता पार्टी और शुरू में जंसंकाल से लेकर यह वैचारिक अधिश्टान आइडियोलोजिकल बेस्ट पार्टी होने के नाते एक विचारों को लगातार आगे बढ़ाते हुए उस वैचारिक अधिश्टान की यात्रा में हम सब लोग समिलित हैं और हर वाद जब चुनाव आता है तो उसी वैचारिक यात्रा को आगे बढ़ाने का क्रम हम सब लोगों ने किया है और उसको आगे बढ़ाया है जिस बात को 1952 में शामा प्रशाद मुकर जी जी ने कही जिसे आगे पंडित दीन दियाल उपाईद्य जी ने आगे बढ़ाया उस विचारधारा से हम कभी धिगे नहीं हम उसको समर्पित रहे और उसको आगे बढ़ाने में हम सब लोगों ने भरसक प्रयास किया है और हम कह सकते हैं कि मैनिफेस्टो या संकल्पत्र यह उस विचारधारा उस वैचारिक अधिश्टान का अनपोल्डमेंट है उसी को आगे किस तरीके से बढ़ाया जाए उस यात्रा को आगे बढ़ाने का काम हम सब लोगों ने किया है हम सब जानते हैं एक समय में हमने एक आप मानवाद की बात कहीं उसी को आगे हम लोगों ने जब हम सरकार में आये तो अंतोदै के रूप में हम लोगों इसको स्तापित किया और प्रणान मंत्री मोदी जी ने उसको सरल भाषा में सबको समावेश करते हुए और सबकी भाषा में उसको सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास सबका प्रयास से जोड़ते हुए नीतियों को आगे बढ़ाने का काम सिया मुझे याद है कि 2014 में जब प्रदान मंत्री मोदी जी संसद्य दल के नेता सेंट्रल हॉल में चुने गए थे तो उस समय उन्होंने बड़े स्पस्च चब्दों में कहा था कि हमारी सरकार गरीब को समर्पे थे हमारी सरकार गाओं के विकास को समर्पे थे हमारी सरकार जो समाज के अंतिम पाइदान पर खड़ा व्यक्ति है उसको समर्पे थे और उसी को कारे रूप देते हुए 2014 से एक लंबी यात्रा करते हुए पिछले दस वर्षों में प्रधान मंत्री मोदी जी की नित्युत में देश ने इन सारे आयामों को बखूबी जंता को गाओं गरीब की चिंता करते हुए उसको आगे बढ़ाने का काम किया है कि मित्रों में यहां एक बात और भी कहना चाहता हूं कि जब देश की जंता क्लियर मैंडेट देती है तो नतीजे भी बड़ी स्पष्टता के साथ आते हैं हम सब लोग जानते हैं कि 2014 में प्रधान मंत्री मोदी जी की नित्युत में हमारा वोट शेर 31 प्रतिशत पहुंचा 282 सीटे हमने लोग सभा की जीती और 2019 में प्रधान मंत्री मोदी जी के नित्युत में हमने अपना ही रिकॉर्ड तोड़ा और हमारा वोट शेर 37.3% तक पहुंचा और हमारा सीट शेर 303 सीटे हम लोगोंने लोग सभा में जीती हम यह कह सकते हैं कि इस क्लियर मैंडेट को प गरीद के लिए वंचित के लिए दलित के लिए हमारे महिलाओं के लिए हमारे युवाओं के लिए हमारे किसान भाईयों के लिए और हमारे वंचित भाईयों के लिए उनको समर्पित किया और उसी तरीके से अगर मैं गाउं की बात करूं तो आज गाउं मैं यहां प्रधा सबाक्षेत्र में लगभग 90 प्रतिशत के गाओं को घूमने के लिए पैदल जाना पड़ता था आज हम कह सकते हैं कि ग्रामीन सड़क 3,80,000 किलो मिटर की ग्रामी सड़के बनी है आल वेदर रोड बना और आल वेदर रोड के माज़म से पक्की सड़के बनी है आज हमारे इलाकों में कोई ऐसा गाओं नहीं रहा जहां हम पक्की सड़क से पहुंच नहीं सकते हैं यह बदलता भारत की तस्वीर हमने देखी है उ कभी हमने कल पनान नहीं की थी घाओं का सशक्थिकरण होगा कभी घौ में भी कोई उप्टिकल फाइबर पहुँचे लेकिन आज मुझे कुशी है कि आपके नेथ्वितों में दो लाख चाइटों को आपके नेथितों में अप्तिकल फाइबर से जोड दिया गया है और उनको भी इंटरनेट फेसिलिटीज के साथ जोला गया है गरीब कल्यान की बात करें तो एक समय में यह असंभव सी बात लगती थी कि हम गरीग तक अन पहुंचा सकेंगे लेकिन आपने त्रासिदी में भी अफसर ढूंड करके प्रहान मंतरी गरीब कल्यान अन योजना की स्कीम को आगे बढ़ाया 80 करोड की जनता को या तो पांच किलो गेहूं या पांच किलो चावल या और एक किलो दाल ये देने की विवस्था की आज उसके कारण हम यह कह सकते हैं कि लगबग 25 करोड लोग भारत की आबादी आज गरीबी की रेका से उपर उठकर के अबव पावर्टी लाइन में आ गई विलो पावर्टी लाइन से निकल गई यह भी हमारे जान और इंटरनाशनल मॉनिटरी फंड के अनुसार अती गरीबी भारत में अब एक प्रतिशत से भी कम हो गई है पॉइंट जीरो एक परसेंट सेवन परसेंट पर लाकर कि खड़ाती है उसी तरीके से आवास योजना मैं यहां बार-बार सुनाता हूं और मुझे वह बार-बा असल की सच्चाई थी एक समय में हमारे यहां हमारा ब्लॉक डेवलेप्मेंट आफिसर आके बताता था कि मेले साथ आपके हां एक पंचायत में दो इंद्रा आवास योजना मिली है दो अब बताओ इसको किसको दे और मेरे लिए प्रश्न होगता था कि यह किसको दे क्योंक मैं वीडियो साथ को कहता था कि आप ही त्रह करो कौन से मापदन पर आप दे सकते हैं लेकिन आज चार करोड प्रधान मंत्री आवास योजना में पक्के घर बन गए और आगे भी इस कारे को आगे जारी रखा गया है उसी तरीके से महलाओं की चिंता की बात करें आज जंधन खाते में 50 करोड़ में से 55.5 प्रतिशत जंधन खाते महलाओं के नाम पर खाते खुले हैं यानि महलाओं का सशक्तिकर्ण हुआ यह भी हमें ध्यान में रखना चा आप सब लोग शहर में रहकर के आपको लगता होगा हां गैस का सिलेंडर मिल गया लेकिन यह इतनी ही चोटी कहान ही नहीं है हमारी बहने गाओं में पांच बज़े सुबह उड़ती थी जंगलों में जाती थी लकणियां कारती थी आ करके चूला जलाती थी फूकनी से फू पांच मिनट के अंदर गैस के चूले के कारण नारी सशक्तिकरन किस तरीके से हुआ इस उज्वला गैस के कारण और दस करोड से 11 करोड दस करोड सिलेंडर इस तरीके से और गैस के करिक्शन दिये गए जो सबसे बड़ी बात है मैं उझे याद है मैं बताना चाहूंगा जब मैं चोटा था और जब मैं कभी भ्रह्मन पर सुबह सुबह निकलता था तो मैं देखता था कि गाओं की बेहने जुंड के जुंड सिर्फ अपने दैनिक नित्सक्रम के लिए नैशनल हाइवे से होते हुए गाउं और खुले बेर को सौच जाना पड़ता था दैनिक जीवन में अपने इस तरीके का जीवन देखी सूरियोदे और सूरियास्त का इंतजार करना पड़ता आज 11 क्रोड इजद घर बनाकर 11 क्रोड बेहनों को इजद देने का काम और लाइज विडिग्निटी यूमन डिग्निटी विमें डिग्निटी इसकी चिंता अगर हुई तो वह प्रधान मंत्री मोदी जी के नित्यत्तों में हुई है वह भी हम सब के ध्यान जैसा मैंने कहा आज हमारा वैचारिक अधिस्थान क्लियर मैंडेट के क्लियर रेजल्ट होते और क्लियर मैंडेट आपने दिया उसका क्लियर नतीजा निकला और वह नतीजा यह है हमने 1951-52 में कहा एक देश में दो निशान दो विदान दो प्रधान नहीं चले हम 1951-52 से यह बात कह रहे थे लेकिन आपने क्लियर मैंडेट दिया और 2019 के ग्यारा चे अगस्त को तोहरा 370 को अब्रोगेट कर दिया गया धाराशाही कर दिया गया रानमंत्री मोदी जी की इच्छा शक्ती ने उसकारे को पूरा किया है आद कि मुझे याद है कि पालंपुर का प्रस्ताव पारिट हुआ था कि हम राम मंदिर बनाने के रास्ते को प्रशस्त करें कि यह पालंपुर का लंबी यात्रह हमने की और हमने वो भी दिन देखे जब कौंग्रेस के वकील खड़े करके नियाइक प्रक्रिया को रोकने का प्रयास करते थे और यह कहते थे कि इससे भारतिय जंता पार्टी को फाइदा होगा उनको देश की चिंता नहीं थी उनको रामलेला की चिंता नहीं थी उनको भारत की संस्कृति और गौरव की चिंता नहीं थी वह वोट बैंक की 22 जनवरी को आपके करकमलों के द्वारा वह आज राम लला वहां राजमान है और उनका प्रतिश्था आपके दस दिन के अथक कारिक्रम और अनुष्ठान के बाद आपके करकमलों द्वारा हुआ वह भी हम लोगों ने देखा है कि ट्रिपल तलाग तीन तलाग कोई अस विशेए को करेंगें को इस विशेयक पर चर्चा भी है सुप्रीम कोट से लेकर कि समाच के सभी वर्ग मानते थे कि यति तेन तलाग मानवता के लिए एक तरीकе सिर्व रासदी है इसको समाप्त होना लेकिन यह इच्छा शक्ति द्रड इच्छा शक्ति तो रहानमंत्री मोधी जी दिखाई और आपकेक ट्र को रानमंत्री मोदी जी को करने की लिच्छा शक्ती दी और आज सिफ्वत तराक से हम बहनों को हमारे मुस्लिम बहनों को हम लोगों ने आजाद किया यह भी हम सब लोगों ने देखा है उसी तरीके से तीस साल से राजनेति कारणों से नारी शक्ती वंधन और महिलाओं का रिजर्वेशन की वेफ पर राजनीती होती नहीं पौर थर्टी यहर्स, तीस साल कोई कुछ नहीं को लेकिन प्रानमंट्री मोदी जी की फिर से इच्छा शक्ती और आप सबका सहयोग तीस साल से जो कारे नहीं हुआ वो तीन दिन के अंदर प्रधान मंत्री मोधी जी ने नारी शक्ती वंदन विधे को पारिश करके और अगली बार लोक सभा में दोहजार उनतीस में हम तेटीस प्रधिशत सांसर हमारी महिलाएं बहने होंगी यह भी हम देखने वाले हैं इस तरीके से आज़े मैं बजबूत नेत्रतु का एक प्रमान और एक विशेश जरूर आपसे चर्चा करना चाहूंगा यह कोविड जब आया कि तो शायद यह शनापडिश का सबसे बड़ा पेंडमिक था एंदुनिया नहीं जानती थी किस पेंडमिक से कैसे लड़ा जायेगा आपको पता है बड़े बड़े विक्सिप देश अपने अपने निरने प्रक्रिया में वह भी डमा डोल हो गए है वह भी नहीं तेह कर पाए कि मानवता जरूरी है या अर्थशास्त्र जरूरी है आर्थिक विशे जरूरी है या मानवता जरूरी है या एकॉनमी जरूरी है और बहुत से देश विक्षित देश लॉकडाउन लगाएं कि नहीं लगाएं लगाएं कि नहीं लगाएं इस बीच स्री मोदी जी का नित्रतों मजबूत इरादे दूर दृष्टी इस बात को ध्यान में रख करके उन प्रहान मंत्री ने कहा जान है तो जहान है और लॉकडाउन लगाया और जहां हमारा देश कोरुणा से लड़ने के लिए तैयार नहीं था वहीं दो महिने के अंदर कोरुण से लड़ने के लिए प्रदान मंत्री जी ने देश को तैयार किया और फिर कहा चान भी है और जहान भी है और फिर लॉकडाउन को हटाते हुए और दुनिया के नित्रत ने और दुनिया के लोगों ने इस बात को माना इस बात का लोहा माना कि प्रदान मंत्री मोदी जी का क स्ट्राटिजी और उनका तरीका दुनिया में सापित हुआ कि वह सबसे अच्छे तरीके से मानवता के लिए कारे किया गया इस बात को भी हमने देखा मैं बार बार इस बात का दिक्र करता हूं हम तो हमेशा रिसीविंग एंड पे रहते थे इस देश में ट्यूबर क्लोसिस क की दवा 25 साल बाद आई कोई दवा 28 साल बाद आई टेटनस की दवा 30 साल बाद आई जैपनीज इंस प्लाइटिस की दवा यह 100 साल बाद आई लेकिन कोरणा रानमंत्री जी ने 20 अप्रेल 2020 को टास्पोर्स बैठाया और 9 महिने के अंदर तोदो वैक्सीन दी और 220 करोड डो दुनिया को भी वैक्सीन मेत्री में 100 देशों को भी हमने वैक्सीन कहुंचाई यह वी हम लोगों ने देखा और डबल डोज के बाद बूस्तर भी लगा यह भी हमने देखा मैं यह यहां यह भी बतार देना चाहता हूं कि यह सबसे तीवर गती से चलने वाला वैक्सीरेश जी मैनिफेस्टो और संकल्पत्र के बारे में आपके सामने सारी बाते रखेंगे लेकिन मैं इतना जरूर कहना चाहता हूं कि कि दस साल इस बात का प्रमान है कि देश ने इस बात को माना है कि मोदी की गारंटी गारंटी पूरी होने की गारंटी है इस बात की गारंटी और यहां मैं स्वास्त से जड़ूर जुड़ा हुआ विशय जड़ूर कहूंगा अब मैं जब स्वास्त मंत्री प्रधान मंत्री मोदीजी ने बनाया 2014 में और जब मैं वर्ल्ड हेल्ट एस्मेली में गया तो वहां हमारे बारे में ऐसा सोचा जाता था कि यह फॉलोइंग कंट्रीज यह फॉलो करने वाले देश और उस समय बात चल रही थी युनिवर्शल हेल्थ कवरेज की यूएच्ची की बात्ची चल रही थी हमने भी नहीं सोचा था कि हम यूएच्ची में कभी कुछ कर सकेंगे लेकिन मोदी जी ने आयुश्मान भार ये सबसे बड़ा हैल्थ कवरेज प्रोग्राम पचास करोर 50-50 करोर लोगों को पांच लाख रुपे का हेल्थ कवर गंभीर बीमारियों से लड़ने का और आज वो सबसे बड़ा हैल्थ कवर प्रोग्राम बन गया दुनिया का वह भी हमने देखा और उसके अगली वार जब मैं वर्ल्ड हेल्ट एसमली में गया तो सब ने कहा प्लीज टेल एस सम्थिंग अबाउट आईश्मान भारत तो यह एक हमने दुनिया के चित्र पर भी देखा कि कैसे भारत को आगे बढ़ा है बढ़ा है मोदी जी इसलिए मैं एक बात सिर्थ कहूंग कि आज जो संकल पत्र आधरनी प्रधान मंत्री मोदी जी जिसके बारे में जिनका हमें संबोधन मिलेगा वह एक लंबी चलान भारत को विक्सित भारत को पूरा करने में अपना पूरा योगदान करेगा यही मुझे पूरा विश्वास है इनी शब्दों के साथ मैं पुना जान मंत्री जी का और आप सब का धन्यवाद करता हूँ कि आप सब लोग इस कारकर में शामिल हुए